कैसी लगी फिल्म?
बहुत अच्छी फिल्म है, मुझे अच्छा लगा। It's a very compact film, very fast paced film. मतलब कहीं भी ऐसे बोरियत नहीं होती है, बहुत तेज़ जाती है फिल्म।
तो दोस्तों दिवाली के दिन टाइगर थ्री रिलीज हो चुकी है। देश में फिल्म का पहला शो सुबह छह बजे से था। फिल्म देखकर निकली जनता ट्विटर पर अपना reaction शेयर कर रही है। कोई लिख रहा है कि salman khan का एक्शन बढ़िया था, किसी को कैटरीना का काम पसंद आया, तो किसी को फिल्म में शाहरुख और ऋतिक के कैमियो बेस्ट पार्ट लगे। वही जनता के साथ साथ अब सेलिब्रिटी के भी reaction आने लगे हैं। उसी क्रम में विकी कौशल ने फिल्म को लेकर अपना reaction शेयर किया है। विकी कौशल ने इंस्टाग्राम पर स्टोरी शेयर कर लिखा, दो हजार तेईस का दिवाली गिफ्ट, क्या कमाल है टाइगर थ्री। टाइगर और जोया आतिश के लिए तालियां, बहुत बहुत बधाई फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े लोगों के लिए। टाइगर थ्री की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई थी, मुमकिन है कि विकी कौशल ने उसी दौरान फिल्म देखी हो। दोस्तों टाइगर थ्री इंडिया में भले ही बारह नवंबर को रिलीज हुई हो, लेकिन बीती रात से ही फिल्म से जुड़े स्पॉइलर सोशल मीडिया पर घूमने लगे थे। लोगों ने पठान की एंट्री वाला पूरा सीन रिकॉर्ड कर आगे की तरफ फैला दिया। इसी के साथ ही ऋतिक रोशन का कैमियो वाला सीन भी लोगों ने लीक कर डाला। पहले खबरें चल रही थी कि ऋतिक ने फिल्म के लिए करीब दो मिनट का सीन शूट किया है। उसी सीन के जरिए वॉर टू के विलन बने जूनियर एन टी आर के किरदार को भी टीज किया गया। टाइगर थ्री के ये सीन इंडिया से लीक नहीं हुए। दरअसल दुनिया भर में ये फिल्म एक दिन पहले रिलीज हो चुकी है। वही के शो से लोगों ने सीन रिकॉर्ड कर सोशल मीडिया पर चिपका दिए। साथ ही टाइगर थ्री पर अक्षय कुमार ने भी तगड़ा reaction दिया है। बता दें कि रिलीज से पहले ही salman khan, कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी ने किसी भी तरह का स्पॉइलर ना शेयर करने की रिक्वेस्ट की थी। उन्होंने लिखा था, हमने बहुत सारे पेशेंस के साथ टाइगर थ्री बनाई है और भरोसा है कि आप सभी फिल्म देखने के बाद स्पॉइलर को सुरक्षित रखेंगे। स्पॉयलर्स फिल्म देखने का एक्सपीरियंस खराब कर सकते हैं। हमें भरोसा है कि आप सही चीज करेंगे। हम उम्मीद कर सकते हैं कि टाइगर थ्री इस दिवाली पर हमारी तरफ से आपके लिए एक परफेक्ट गिफ्ट होगा। salman khan के ट्वीट को रिट्वीट करते हुए सुनील शेट्टी ने लिखा, उत्सुकता बढ़ रही है, salman khan बड़े पर्दे को चमकाने आ रहे हैं। टाइगर थ्री की पूरी टीम को बधाई। वैसे दोस्तों आपने अभी तक टाइगर थ्री देखी या नहीं, और अगर देखी तो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। बाकी अगर आप भी salman khan के डाई हार्ट फैन हैं तो ऐसे ही salman khan की मूवी से रिलेटेड हर एक अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।